बे सरम रंग और बे परदा बॉली बूड की कुछ सच्चाई जो है आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ ध्यान से देखिए इन तस्वीरों को आप लोगों ने इसके पहले भी इन तस्वीरों को ध्यान से देखा ही होगा ये सब चीजे जो है वो आप लोगों ने ध्यान से नोटिस भी किया होगा बात आज इनके ना रंग पे होगा और ना ही इनके ढंग पे होगा बात एक अलग होगा और सिर्फ और सिर्फ सारुक या दिपिका की बात नहीं होगी बात उन तमाम लोगों का होगा जो कहीं नहीं अक्षै कुमार, अजय देवगन, सारूख खान ये सभी लोग, किसी को भी नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि कहीं नहीं तो कहीं जो है, ये लोगों को सुपरेश्टार हम बनाते हैं, और सुपरेश्टार बननेके बाद जो है, ये लोग कौन सा गुल खिलाते हैं, वो किसी क किसी से छुपा नहीं है अब सब hyd देख सकते हैं इसमें सदी के मानायख होते हैं छोठे बड़े होते हैं सब लोग होते हैं कुछ दिन पहले जो है ये कॉंट्रॉबर्सि वा था और आज भी ये कॉंट्रॉबर्सि चल रहा है यह सारुक कन को पता था कि हमारा जो वाला फिल्म है पठान वो हीट नहीं होगा तो यह जान-बुज के यह साधू-महात्मा वाला कलर जो उगते हुए सुरे का कलर होता है जो सौरे का प्रतीक होता है वो केसर्या रंग भगवा रंग का ड्रेश इनों पहन के बवाल किया अईसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ जो है सारुख खान ने पहली बार ये काम किया है या सारुख खान दिपिका पादु कोन ही ये काम करते है इस परकार का बेसर्मी वाला हरकत जो है बॉली बूर जो है पहले भी करता था आज भी कर रहा है और अगर आज अच्छे से नहीं रेले तो भविस्य में भी करेगा भुजपूरी इंडरस्टी में भी होता है और दूसरे इंडरस्टी में भी इस परकार का आप लोगों को देखने को मिल जाएगा पहले सोसल मीडिया पे लोग एक्टीव नहीं रहते थे इसलिए जो है यह लोग जो है विपर्दा नहीं हो अब लोग जो है रेल दे रहा है अब पठान तो हीट होने वाला नहीं है तो सारुकार ने सोचा कि कुछ बवाले कर दिया जाए इसलिए जो है इस परकार का बवाल हुआ है बाकी महिला के सम्मान में सभी पूर्शों को खड़ा होना चाहिए सभी लोगों को खड़ा होना कृके लेकिन इस परकार की महिला के सम्मान में हम लोग कई से खड़ा हो बताइए और ये गई है महासे जो है गुटका का परचार करते करते सारुख खान और दिक्पा-पधुकोन चली गई कतर गई और लोग बोल रहा है कि कतर में देखिये दिप्र पधुकोन को बुला ल तो वहां पर पूरा ड्रेस पहन के गई हैं पूरा ढख के गई हैं यहां तक इनका जो है यह मतलब कि जो भी इसको पता नहीं क्या बोलते हैं यहां तक है यहां तक भी पहन के चली जाती ना था इनका हाथ हुआ वहां से साय सलामत नहीं आता कि वहां पूरा भुरका में राता है वोग पूरा परदा में राता है लोग और वहां पे जाके ये वर्ल्ड कप का ट्रॉफी छूली है क्यों छूली है देखिए भारत का ट्रोल करने वाला गैंग जो है उसके दिल पे जो है साप लेट गया होगा ये हो गया हो गया होगा सारुक का पठान फिल्म जो है वो कतर में चला गया कतर में कोई को सिनेमा हॉल है मैक्सिमम 40-50 उगो होगा, अगर कतर में इनको प्रमोसन करने से इनका फिल्म हीट हो सकता है तो भाई जाये ना, वह ही पर फिल्म लगाए, वह ही पर दिखाए का जुरत है, हम लोग नहीं देखेंगे, ऐसे भी भारत में लोग नहीं देखने वाले अरे आप ऐसा दिल खोलिये कि भारत के लोग आप से नराज नहीं हो हम तो यहीं चाहते हैं हमारा कोई आपसे दुस्मानी थोरी है आप ऐसा काम किजे ना आप कतर वर्ल्ड कप फाइनल में जाकर ऐसे कर रहा है तो आप और दिपिका पादुकोन जैसे गानवा में किये हैं वह ऐसे जाकर करते वहाँ पर अपने आप पता चल जाता कि कतर वाला आपको बुलाता है कि नहीं बुलाता है और आप फिल्म के वज़ा से नहीं गए है सारुखान जी और दिपिका पादुकों जी याद रखिएगा आप लोग भारत के वज़ा से गए हैं अगर किनिया के आप लोग सुपरेश्टार होते बर्मूडा के होते ना ता आप लोग को कोई नहीं बूल आता कोई नहीं भारतियों की संख्या वहां पे ज्यादा है इस वज़ा से भी आप लोगों को बुलाया गया पहला चीज दूसरा चीज सारुखान जी आपने अच्छे-च्छे फिल्मों को भी बनाया है आप भारत के सुपरेश्टार थे दिपिका पादुकों जी सुपरेश्टार थी इस वज़ा से इस वज़ा से नहीं बुलाया गया कि दिपिका पादुकों बेसरम है उस वज़ा से सारुखान बेसरम है उस वज़ा से इस वज़ा से नहीं बुलाया गया इन चीजों को आप लोग समझिए और कहीं भी किसी के भी भावनाओं के साथ आप लोग खिल्वार करें हैं दुनिया के किसी भी दूसरे धर्म के लोगों के भावनाओं के साथ खिलवार किये होते तो क्या होता है इन लोगों के साथ हम किसी एक धर्म का बात नहीं कर रहे हैं किसी भी दूसरे धर्म के लोगों के भाउनाओं के साथ खिलवार किये होते तो यह लोग क्यों नहीं सिखते हैं कलाम हमारे देश के थे न हम इतने देश को बचाने के लिए जो टैंक के नीचे जो है अपने आपको जोक दिया न क्यों नहीं सिखते हैं हम अगर मुसल्मानों के भाउनाओं का सम्मान करते हैं तो ह एक रंग भूल जाइए ये किसी भी रंग का होता कुछ भी होता है इसको भूल डायए आप भूल जाइए अप बताए कि क्या यह सही है क्या इस परकार का गाना जो है Bollywood के लिए सही है साउथ इंड़स्टी क्यों आगे जा रहा है साउथ के किसी भी सुपरेश्टार को इस परकार का कुकर्म करते हुए आप लोगों ने देखा है और इस परकार का कुकर्म करने वाले लोगों को हम सुपरेश्टार कैसे माने कैसे बोले आप लोग बताईए छोड़िये हिंदू मुसल्मान छोड़ दीजे किसी भी धर्म का कोई भी बाप आके कहे कि मेरी बेटी जो है ऐसा ड्रेस पहनेगी और उसके साथ दूसरा लड़का जो है ऐसा करेगा तो हमको दुख नहीं लगेगा हम इनके खिलाब जो है बोलना बंद कर दे हम तो किसी को नहीं छोड़े सारुख खान हो तो अक्षाय कुमार हो तो अजय देवगन हो तो अमिता बचन के घर के सामने से जो है कमला पसंद का एट जब उन्होंने किया था तो भी रोध किये थे हम तो नहीं सोचते हैं या हिंदू है या मुसल्मान लेकिन हम तो इतना जरूर सोचेंगे ना कि इस देश में रहने वाले किसी भी व्यक्ति के भावना के साथ खिलवार अगर बॉलीबूट का कोई भी कलाकार करेगा तो उसको तो हम लोग छोड़ेंगे नहीं उसको तो नहीं छोड़ेंगे ना कई से छोड़ेंगे यह ऐसे ऐसे भणुए लोग किसी के भी धर्म के साथ खिलवार करेंगे किसी का अपमान करेंगे अब जरा बताइए ना कोरियोगराफर ने यह स्पेशल टेकल लिवाया होगा ना एक पर में थोरी होगा उसमें ड्रेस काई लोगों को ख्याल तो आना चाहिए था ना एक पर जो है दूसरा दूसरा सागरुक नहीं थे लेकिन लाल सी चड़ा में उनका चड़ी फट गया फटा की नहीं फटा तो अगर आप पाप करेंगे तो प्रास्चित भी आपको करना पड़ेगा सारुखांजी यह बात का ख्याल रखिया और आप बोलते हैं कुरसी की पेटी बांध ले मौसम खराब ह होने वाला है तो सच में सारुखांजी कुरसी की पेटी आपको बांधने की जौरत है मौसम आपका खराब हुआ है भारत का मौसम खराब नहीं हुआ है और आप कुरसी की पेटी बांध यह मुंबई से सीधे दुबाई का प्लाइट पकड़िए दुबाई के आप भूसरम को भी लेकर जाएं और दुबाई के बीच पे जो है ना एकपर सेम स्क्रिप्ट में फिल्म सूट करके दिखा दिए फिर पता चल जाएगा कि बेसरम रंग यह होता है और बेसरम इस्क क्या होता है आप लोगों को पता चल जाएगा सचाहिए यह है कि चाहे यह इस परकार का भणवा कोई हिंदू कलाकार हो चाहे इस परकार का भणवा कोई मुस्लिम कलाकार हो धर्म देखके इन लोगों का विरोध नहीं होना चाहिए इन लोगों का डाइरेक्ट विरोध होना चाहिए यहां पे देखिए यह अक्छाय कुमा करती हैं यानि सने लियो won macam जो ऑफिए इजय दीन लोगों कभी में ढुआ यह दो valeur यह लोग बड़ इस में डेख सकते हैं साउध का एकलोता जो है महँथ वाफु यार तुम साउथ के कलाकारों से सीखो ना यह क्या कर रहे हो तुम साउथ का कोई भी कलाकार जो है इस परकार का काम नहीं करता है तो बिनती है आप लोगों से कि इस परकार के बेसरम कलाकारों का आप लोग विरोध करें चाये वो कहीं भी किसी भी परकार का गलत करें साउथ के लोग जागरूख है इसलिए जो है south में जो है वहां के कलकार जो है बेसर्मी का हद पार नहीं करते हैं और हम लोग जो है इसी में मजा लेते हैं कुछ लोगों से मैं मिला था तो वो लोग बोल रहते कि गानवा तो बहुत कमाल का है उनसे एक एक सवाल मैं पूछना चाहता हूं कि आप जो है चल यह ठीक है सारा फिल्म जो है अपने परिवार के साथ नहीं देख सकते हैं कुछ लोग जो है गल्फेंड के साथ भी देखते हैं कुछ बीबी के साथ भी देखते हैं लेकिन एक लिमिटेशन्स होना चाहिए कि न यूवे और तीसरा जो है यू होता है यूनिवर्सल सब लोग जा के देख सकते हैं बच्चे भी जा के देख सकते हैं यूवे सर्टिपिकेट इसलिए दिया जाता है कि अगर बच्चे वहां पर जा रहे हैं तो वह किसी एडल्ट के साथ यानि माता-पिता के साथ जाएंगे से किसी film में मारपीटून खराबण दिखाए जाता है तो उसमें यूए दिया जाता है और पूरा असलीलता प्रोस्थ किसी अगर लोगों को पता चले कैसि फिल्म होने वाला है भाइस साब देखिए अगर आपने एक उपने किया होता तो साध हम लोग सोचते भी फिल्म देखने के लिए लेकिन अब हम लोग नहीं जाएंगे बाकी बॉलीबूट के बेसरम कलाकारों के बारे में आप लोग क्या सोचते हैं इनका रिलाई होना चाहिए की नहीं होना चाहिए यह लोग किस परकार से सुध रहेंगे इन सब चीजों पर आप लोग अपना राय निस्पक्ष हो के एक भारतिये के जाहिंद